दोस्तों कृष्णम्रिग यानी ब्लैक बक एक भारती अम्रिग है प्राचीन काल में यह भारत में बहुलता से पाये जाते थे किन्तु अब ये छोटे बिखरे हुए जुन्डों में देखे जाते हैं जो मुख्यत है किसी सनच्छित वन छित्रों तक में ही सीमित है कृष्णम्रिग मुख्य रूप से दिन के समय सक्री होते हैं यह तीन प्रकार के छोटे छोटे समूहों में रहते हैं मादा, समूह, नर समूह और किसो और बच्चों का समूह दोस्तों, नर कृष्णम्रिग अक्सर प्रणय की मुद्रा में रहते हैं जो किसी हिरडी के इड़गीड मंडराते रहते हैं नरक्सर सम्भोग के लिए हिरडियों को गले लगाने की रड़नीत के रूप में लेकिंग को अपनाते हैं जबकि अन्य नरहिरणों को इन छित्रों से दूर रखने की कोशिस की जाती है इस प्रकार एक सबल और मजबूत नरहिरण मादा के साथ मिलन करता है और अपनी वन्स व्रिद्ध को आगे बढ़ाता है काले हिरणों में यह क्रिया पूरे वर्ष भर देखी जाती है इन में गर्वधारण आमतोर पर छ्य माह का होता है जिसके बाद एक बच्चे का जन्म होता है मादा बच्चे हिरणिया आठ माह की उमर में योन रूप से परिपक्क हो जाती है किन्तु अपना साथी ओदो वर्ष वाद ही बनाती है जबकि नर बच्चे आठारा माह में योन के लिए परिपक्क होते हैं दोस्तों आमतोर पर इनका जीवनकाल दस से पंदर वर्ष का होता है दोस्तों अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक तथा सेयर करें साथ ही यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर आल वाली घंटी का बटन जरूर दबाएं ताकि इस चैनल की हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे धन्यवाद